Hello guys, welcome to English education. Students, हम पढ़ रहे हैं flamingo बुक के सेकंड चैप्टर को जो 12th क्लास का है और हमारे चैप्टर का नाम है द lost sorry lostspring। और इसमें हम पढ़ रहे हैं short question answer. Short question answer हम 10 कंप्लीट कर चुके हैं ऑलरेडी, रिसेंटली हमने उन्हें कंप्लीट किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं, अपने 10 क्वेश्चन क्लियर कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे 11 से 24 क्वेश्चन तक। आई थिंक हम यहाँ पर पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। मैं कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना चाहती हूँ क्योंकि आपका चैप्टर जो है बहुत लेंथी भी है, इसलिए इसमें ज़्यादा क्वेश्चन हो गए हैं। और हाँ, एक और बात, आप पहुँच गए हैं 12th क्लास में और 12th क्लास की जो परसेंटेज होती है उसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। तो आप अपना गोल बना लीजिए कि आपको 90 अबव मार्क गेन करने हैं। अगर आप ऐसा गोल बना के चलते हैं, किसी गोल पे आप काम करते हैं तो आप उसे जर-, ज़रूर अचीव करते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ ली है अपने चैनल पर। हम सब ची-, सभी चैप्टर्स की समरी को रीड कर चुके हैं, हम सभी पोएट्री की सभी पोएम्स को कंप्लीट कर चुके हैं, सेंट्रल आइडिया को कंप्लीट कर चुके हैं और हम सप्लीमेंट्री को भी कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम पढ़ रहे हैं short and long question answer अपने इसी चैनल के माध्यम से। तो अगर आप ये अच्छी सी परसेंटेज को गेन करना चाहते हैं तो सभी क्वेश्चंस को, सभी वीडियोस को आप अच्छे से देखें, ऑब्जर्व करें, समझें। अगर फिर भी अभी आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है, Born in the caste of bangle maker, they have seen nothing but bangles. अब बैंगल, अ, ऐसी कास्ट में उनका जन्म हुआ था जो लोग बैंगल मेकिंग का काम करते थे। अब उन्होंने जो है और कुछ नहीं देखा था, बस क्या देखा था, बैंगल्स देखी थी। Where do they see bangles, कहाँ पर उन्होंने बैंगल्स को देखा था। Children like Mukesh are born in caste of bangle maker. Mukesh जैसे बच्चों का जन्म ऐसी कास्ट में हुआ था जो बैंगल मेकिंग का काम करते थे। They know no other work, वो कोई दूसरा काम नहीं करना जानते थे देन बैंगल मेकिंग, यानी कि बैंगल मेकिंग के अलावा वो और कोई काम करना नहीं जानते थे। They see bangles in house, in yards, in every other house, every other yard, every street in Firozabad. तो उन्होंने कहाँ कहाँ पर बैंगल्स को देखा था? हर एक घर में वो बैंगल को देखते थे, हर एक आंगन में वो बैंगल को देखते थे, हर दूसरे घर में, हर दूसरे यार्ड में वो बैंगल को देखते थे। They, Sorry every streets in Firozabad Firozabad की हर एक गली में उन्हें बैंगल ही बैंगल नज़र आती थी। The spirals of bangles like in mounds in unkempt yard जो खाली पड़े हुए यार्ड थे, उनमें क्या लगता था? बिल्कुल बैंगल्स का ढेर नज़र आता था। They also see them piled on four wheeled hand cart जो हाथ की बनी हुई कार्ट थी चार पहियों की, वहाँ पर भी उनका ढेर उन्हें नज़र आता था। तो कहने का मतलब ये है कि गलियों में, घरों में, सड़कों पे या जैसे उनकी कार्ट थी, हर एक जगह चूड़ियों का ढेर उनको नज़र आता था। आगे देखते हैं question number twelve. What contrast do you notice between the colors of the bangle and the atmosphere of the place where these bangles are made? तो हमें बताना है आ, क्या नोटिस किया आपने? वो जो बैंगल्स के कलर थे उन्हें देखकर और वहाँ का जो एटमॉस्फेयर था उन्हें देखकर जहाँ पर वो बैंगल्स बनाते थे। The bangles are of every colour born out of seven colour of rainbows rainbows. तो ऐसा लगता था वो जो बैंगल्स थी वहाँ पर उन्हें देखकर कि ये सारे कलर जैसे कि रेनबो से लिए गए हैं, यानी कि हर एक तरह की चूड़ियाँ वहाँ पर मिलती थी। दे आर सनी गोल्ड तो यहाँ पर कलर के बारे में बताया गया है कि वो सनी गोल्ड होती थी पैडी ग्रीन होती थी, रॉयल ब्लू भी होती थी, पिंक, पर्पल, मतलब एवरी कलर उसमें पाए जाते थे सभी रंग। Boys and girls work in gloomy atmosphere. Gloomy मतलब उदासी से भरा हुआ, तो जो बॉयज़ थे और गर्ल्स थे वो उदासी से भरे हुए उस एटमॉस्फेयर में वो काम करते थे। वो डार्क होता था, डर्टी हट मेट्स होती थी, यानी कि वहाँ पर गंदगी भी होती थी। Next to the flickering flame of oil lamp around furnace. Furnace means होता है भट्टी। Blowing glass, welding and soldering it to make bangles. तो देखिए वहाँ पर बताया गया है, पहले तो वहाँ पर बताई गई है कलर, कलर की बात कि कौन कौन से कलर की वहाँ पर बैंगल्स दिखाई देती थी, सारे कलर यहाँ पर बताए गए हैं। फिर दूसरी बात बताई है यहाँ पर कि वो जो एटमॉस्फेयर होता था वो ग्लूमी होता था, डार्क होता था और डर्टी होता था। फिर उन्होंने कहा है कि जलती बुझती सी फ्लेम होती थी और ऑयल लैम्प की वो फ्लेम होती थी। फर्नेस के आसपास बैठकर जहाँ पर ग्लास जो है ब्लो होता रहता था वहाँ पर वो बैठकर काम करते थे, वेल्डिंग का काम करते थे, सोल्डरिंग का काम करते थे, तो ये सारा काम वो करते रहते थे वहाँ पर। Question number thirteen, what are most of the bangles maker ignorant of? What would happen if laws were enforced strictly? तो बहुत सारे जो बैंगल मेकर हैं वो इग्नोर किए जाते थे।
कैसे? और क्या होता अगर जो लॉ है, जो नियम बना हुआ है इस चीज़ को लेकर, अगर वो एनफोर्स मतलब लागू कर दिया जाए सख्ती से तो क्या होगा? तो most of the bangle makers are igno ignorant of the fact that employing children in the bangle making is illegal. तो लॉ क्या था कि जो बैंगल मेकर है जिसे वो इग्नोर करते थे, तो ये था कि जो बच्चे वहाँ पर काम करते थे बैंगल मेकिंग का वो इलीगल है। This is a hazardous industry, और ये जो है बहुत खतरनाक इंडस्ट्री होती है। Many children became blind before reaching their adulthood, मतलब अपने अडल्टहुड में आने से पहले ही जो बच्चे हैं वहाँ पर काम करने वाले वो क्या हो जाते हैं, वो ब्लाइंड हो जाते हैं। If the laws were enforced strictly, twenty thousand children would be released from working hard throughout the day and day at hot furnace with high temperature. तो अगर लागू यहाँ पर किया जाए लॉ को बहुत ही सख्ती से, तो बीस हज़ार बच्चे जो हैं वो ऐसे हैं जो रिलीज़ होंगे वहाँ से, जो वहाँ पर काम करते हैं, पूरा दिन वो काम करते हैं उस भट्टी के सामने और बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। Where is Mukesh house located, what is he proud of. तो मुकेश का घर कहाँ था और उसे किस बात पर प्राउड था? Mukesh house is located in a slum area, मतलब झुग्गी झोपड़ी की एरिया में उसका घर था। The lane stink with garbage, जो गली थी वो पूरी कूड़े से भरी हुई थी। The homes there are hovels and crumbling walls, wobbly wobbly doors and no windows, no windows. तो वहाँ पर जो दरवाजे थे वो भी हिल डुल से रहे थे, जो दीवारें थी वो बिल्कुल ऐसी थी जैसे कि गिरने वाली हैं, और जो वो मकान बने हुए थे वहाँ पर उनमें विंडोज़ नहीं थी, मतलब बहुत ही कंजस्टेड सा एरिया था, बहुत ही डर्टी सा एरिया था। These are crowded with families of human and animals. तो वहाँ पर जो फैमिली थी वो बिग फैमिलीज थी और वहाँ पर उनके साथ एनिमल्स भी रहते थे। Most of these house houses are shacks and huts. तो यहाँ पर जो घर बने हुए थे वो बहुत छोटे थे या फिर हट थे, वो कच्चे घर बने हुए थे वहाँ पर। Mukesh is proud that his house is being rebuilt. His eyes shine as the voluntary volunteers to take the author to his home. तो यहाँ पर जो ऑथर हैं उसे मुकेश अपने घर ले जाता है और मुकेश इस पर बहुत प्राउड फील करता है कि उनका घर जो है रीबिल्ट हुआ है, यानी कि भले ही वो कच्चा था, घास फूस का बना हुआ था, लेकिन उन्होंने अपने घर को रीबिल्ट किया था और उसकी आँखें जो हैं वो चमकती रहती हैं इस बात को लेकर कि जो ऑथर थी वो उनके घर पर आई थी। What impression do you form about Mukesh family on having a glimpse of their house उसके घर की झलक पाकर मुकेश की फैमिली के बारे में क्या पता चला, क्या इंप्रेशन होता है? Mukesh house is a half built shack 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 means होता है कच्चा होना, घास फूस का बना होना with a wobbly wobbly door wobbly means होता है हिलता डुलता दरवाज़ा। तो मुकेश का जो घर था वो हाफ़ बिल्ट था, यानी कि पूरी तरह से नहीं बना था और जो दरवाज़ा था वो हिल डुल रहा था। One part of it is thatched with dead grass तो जो उसका, उस घर का एक हिस्सा था वो डेड डेड घास मतलब जो सूखी हुई घास होती है उसका बना हुआ था। There is a firewood stove वहाँ पर एक आ, लकड़ी का मतलब जिसमें लकड़ी जलाई जाती है उस तरह का चूल्हा था। स्टोव कह सकते हैं चूल्हा। उस तरह का एक चूल्हा था। Spinach leaves are sizzling in a large vessels तो जो पालक की पत्तियाँ थी वो एक वेसल में पक रही थी। More chopped vegetable lie lie on aluminium platters और और जो कटी हुई सब्ज़ियाँ थी वो एक एल्यूमिनियम के प्लेट में रखी हुई थी। The eyes of the frail young women are filled with smoke. अब वहाँ पर एक लेडी थी जो यंग थी और उसकी आँखें धुएँ से भरी हुई थी बट सी स्माइल लेकिन वो मुस्कुराती है। The scene depicts their grinding poverty but contentment with their joy. तो ये सीन देखकर हमें क्या लगता है कि वो किसमें पिस रहे हैं? ग्राइंडिंग मीन्स मीन्स होता है पिसना। तो वो जो है गरीबी में पिस रहे हैं, लेकिन वो जो है उनकी जॉब से संतुष्ट हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। Give a thumbnail sketch of the frail young women in the chapter Lost Spring. तो हमें एक स्केच देना है, थंबनेल स्केच देना है किसके बारे में? वो जो फ्रिल यंग वुमेन थी, यानी कि वो जो घर में एक लेडी थी जिसने घूंघट पहन रखा था उसके बारे में। The young woman is the wife of Mukesh elders brother. तो मुकेश के एल्डर ब्रदर की वो पत्नी थी। Her eyes are filled with smoke of wood fire. अब वुड फायर के धुएँ से उसकी आँखें भरी हुई थी। Though not much older in years she commands respect as the daughter in law of the house. हालाँकि वो एज में ज़्यादा बड़ी नहीं थी, उसकी एज ज़्यादा नहीं थी, लेकिन वो फिर भी उस कमांड को फॉलो कर रही थी। जैसे कि वो डॉटर इन लॉ थी, यानी कि उस घर की बहू थी, तो वो सभी की कमांड को फॉलो करती थी। She She adheres to custom the to custom and tradition. तो उसे जो है इन चीज़ों का भी ख्याल था कि क्या उनका कस्टम है, किस तरह का रीति रिवाज है और किस तरह की परंपराएं हैं, उन पर भी वो ध्यान देती थी। सी वेल्स, वेल्स मीन्स होता है पर्दा करना, घूंघट करना, हर फेस, तो वो जो है अपने फेस को ढक लेती है before male elder and gently withdraw behind the broken wall to see them. तो जैसे ही वो घर के किसी एल्डर मेल को देखती है तो वो अपने फेस को वेल से ढक लेती है और टूटी हुई दीवार के पीछे चली जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। How would you regard Mukesh father's life and achievement? तो यहाँ पर हमें बताना है मुकेश के पिता की लाइफ के बारे में और उनके अचीवमेंट के बारे में। Mukesh father was born in the caste of bangle makers. Mukesh के पिता भी बैंगल मेकर कास्ट में पैदा हुए थे। His father went blind with the dust from polishing the glass of bangles. और उनकी जो है आंखें चली गई थी, यानी कि वो ब्लाइंड हो गए थे। वो जो डस्ट थी पॉलिशिंग करते हुए, वो ग्लास बैंगल को पॉलिशिंग करते हुए उनकी आंखें चली गई थी। She is an old and poor bangle maker. वो एक बूढ़े और गरीब बैंगल मेकर थे। He has worked hard for long years. वो लंबे समय तक, कई सालों तक जो है कठिन परिश्रम करता किया उन्होंने। First as a tailor and then as a bangle maker. पहले वो एक टेलर का काम करते थे, फिर एक बैंगल मेकर का काम करने लगे। He has failed to renovate a house और send to to sorry send his two son to school. वो जो है फेल हो गए थे, यानी कि वो अपने घर को रिनोवेट नहीं कर पाए थे और अपने जो दो बेटे थे उनके, उन्हें वो स्कूल नहीं, वो सॉरी वो उन्हें स्कूल नहीं भेज पाए। क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। सविता, अब सविता भी वहाँ पर एक लड़की थी, वो भी एक कैरेक्टर है जो बैंगल मेकिंग का काम कर रही है। सविता, ये सारी स्टोरी आपको तब पता चलेगी जब आप इस चैप्टर की समरी को रीड कर लेंगे। उसके बाद अगर आप क्वेश्चन आंसर करेंगे तो बहुत ही सही से आप इनको समझ पाएंगे। Savita is a symbol of innocence and efficiency comment. तो इस बात पर हमें कमेंट करना है कि वो इनोसेंस थी और वहाँ पर इफिशियंसी थी। तो यहाँ पर इफिशियंसी, इफिशियंसी का मतलब है कार्य क्षमता, उसकी इनोसेंस के बारे में बताना है, उसकी कार्य क्षमता के बारे में कमेंट करना है। Savita is a young girl, Savita एक यंग गर्ल थी। She has put on a drab pink dress, मतलब फटी पुरानी सी उसने एक पिंक कलर की ड्रेस पहन रखी थी। She is soldering piece of glass, वो पीस ऑफ ग्लास यानी कि चूड़ियाँ वो बना रही थी, उन्हें एक साथ ऐड कर रही थी। Her hand move mechanically like a tong of a machine, वो बिल्कुल मशीन की तरह काम कर रही थी। She is innocent as she is ignorant about the scan sanctity of the bangle she help to make. देखिए स्कैंटिटी का मतलब होता है पवित्रता। तो वो जो है बहुत ज़्यादा इनोसेंट थी क्योंकि वो इग्नोर करती है, यानी कि उसे पता नहीं होता है कि क्या पवित्रता होती है बैंगल की जिनको वो बना रही थी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। What do bangles symbolise किस चीज़ को बैंगल्स सिंबलाइज करती हैं? When according to the author will Savita know the scan sanctity of the bangles she help make how is the Indian bride dressed तो यहाँ पर हमें इंडियन ब्राइड ड्रेस के बारे में, यानी कि जो भारतीय दुल्हन होती है उसके ड्रेस के बारे में बताना है। क्या पवित्रता होती है बैंगल की, ये बताना है जो सविता बनाने में मदद कर रही थी। तो ये किस तरह से जो बैंगल है वो क्या, किस चीज़ को सिंबलाइज करती है। Bangle symbolise auspiciousness auspiciousness means होता है शुभ। In marriage for an Indian women तो बैंगल जो है किस चीज़ का सिंबल था कि ये इंडियन वुमेन जो के लिए मैरिज में बहुत शुभ होती हैं, शुभ मानी जाती हैं। Savita will come to know the sanctity of the bangles when she become a bride और कहा जा रहा है कि जो सविता थी उसे इनकी पवित्रता का तब पता चलेगा जब वो एक दुल्हन बनेगी। The head of the bride is draped with the red veil. Veil means होता है घूंघट। तो जो दुल्हन होती है उनका सिर ढक दिया जाता है लाल रंग के घूंघट से। Her head her hands are dyed with red henna और उनके हाथों पर लाल रंग की मेहंदी लगाई जाती है। Red bangles are rolled on her wrist और उनकी, उसकी कलाई में लाल रंग की चूड़ियाँ पहनाई जाती हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखते हैं। She still has bangles on her wrist but no light in her eyes. What exactly does the author want to convey through this? तो यहाँ पर जो ऑथर होती हैं वो एक सेंटेंस कहती हैं क्या? शी स्टिल हैज़ बैंगल्स, उसके हाथों में अभी भी चूड़ियाँ हैं लेकिन आंखों में चमक नहीं है। तो वो किस चीज़ पर इसको कहती हैं, क्यों ऐसा कमेंट करती हैं, जानते हैं। She is an elderly woman who become a bride long ago. तो ये बात कही जा रही है एक एल्डरली वुमेन के बारे में। तो वो कहती हैं कि वो एक एल्डरली वुमेन है जो बहुत समय पहले एक दुल्हन बनी थी। Since her husband an old man with flowing flowing beard beard flowing beard is still alive. अब उसके जो हस्बैंड हैं उनकी लंबी दाढ़ी है और वो अभी भी जीवित हैं, बूढ़े व्यक्ति हैं वो। She still has bangles on her wrist, उनके हाथों में अभी भी, उनकी कलाई में अभी भी बैंगल्स हैं। She has however not enjoyed even one full meal in her entire life. वो अपने पूरे जीवन में एक वक्त का खाना भी ढंग से नहीं जुटा पाती हैं। So there is no light in her eyes, इसलिए उसकी आंखों में चमक नहीं है। जब इंसान खुश होता है तभी उसकी आंखों में चमक होती है, जब इंसान दुखी होता है तो उसकी आंखें एकदम धुंधली पड़ जाती हैं। और वो तो लगातार जो है इसी काम को करते चले आ रहे थे, इसलिए उनकी आंखें जो है धुंधली हो चुकी हैं। This is just a comment on a abject poverty. Abject means होता है दयनीय। वो जो उनकी बुरी कंडीशन थी या कह सकते हैं बुरी तरह से वो गरीबी रेखा पर थे। And helpness, helplessness of bangle maker. तो ये सारी चीज़ें ये कमेंट किया गया है उनकी पॉवर्टी पर और उनकी हेल्पलेसनेस पर। The young man echo the lament on their elders, मतलब क्यों अपने एल्डर के ऊपर, अ, वो जो है विलाप करते थे, ये कह सकते हैं कि उनसे क्यों दुखी रहते थे, वो क्यों उन्हें कोसते रहते थे। What do you think is the comment common complaint, how has it affected their life, और किस तरह से उनका जो जीवन था वो अफेक्टेड था। तो जानते हैं the bangle maker of फिरा of Firozabad are quite poor. अब जो फिरोजाबाद के बैंगल मेकर थे वो बिल्कुल बेचारे गरीब थे। They do not have enough money to do anything except carry on business of making bangles. अब उनके पास इतना पैसा नहीं था कि वो किसी और बिजनेस को कर सकें, बस उनके पास सामने ऑप्शन क्या था कि वो बैंगल मेकिंग ही करें। Some even do not have enough to pacify their hunger, मतलब कुछ तो ऐसे भी थे कि वो अपनी भूख को भी ना मिटा सकें। बिल्डिंग ए हाउस और for a family, for the family and an achievement for them, मतलब वो अप-, अपने घर बनाने के लिए कुछ और अचीवमेंट करने के लिए उनके पास कुछ नहीं था। Years of mind numbing toil, toil means होता है hard work, have killed the initiative and their ability to dream. तो ये जो है दिमाग को सुन कर देने वाली जो इतन, करने वाला जो इतना कठिन परिश्रम वो करते थे, तो उससे क्या हो, हो गया था कि उनकी जो एबिलिटी थी ड्रीम देखने की, यानी कि वो किसी और चीज़ के बारे में सोच ही नहीं पाते थे। आप सीधे से ये कह सकते हैं कि वो जो है और किसी चीज़ को सोच ही नहीं पाते थे। क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं, why do the bangle maker not organise themselves in into a cooperative. Cooperative means होता है एक संघ। किस तरह से जो बैंगल मेकर थे उनके पा-, ऊपर इतने अत्याचार किए जा रहे थे, जो आ-, आप चैप्टर की समरी पढ़ेंगे तो अच्छे से समझ लेंगे।
तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि वो एक संघ क्यों नहीं बना पा रहे थे, वो गठित क्यों नहीं हो पा रहे थे। Most of the young bangle maker have fallen into the trap of middle man. Middle man means होता है जो बिचौलिए थे। तो जो यंग बैंगल मेकर थे वो किसके ट्रैप में फंस गए थे? वो जो बिचौलिए थे उनके हाथों में फंस गए थे वो। They are also afraid of the police. वो पुलिस से भी बेचारे डरते थे। वो क्या, they know that the police will haul them up, beat them and drag to the jail for doing something illegal. अब वो इतने पढ़े लिखे तो थे नहीं, उन्हें कुछ चीज़ की जानकारी नहीं थी, तो बस उनके दिमाग में जो है बिचौलियों ने क्या डाल दिया था कि अगर वो कोई ऐसा कुछ काम करेंगे, कहीं और जाएंगे, कुछ और करेंगे तो उन्हें पुलिस उठा कर ले जाएगी, उन्हें मारेगी पीटेगी और जेल में डाल देगी अगर उन्होंने कुछ इलीगल किया। There was, there is no leader among them to help them see things differently. मतलब उनके बीच कोई ऐसा लीडर भी नहीं था कि उन्हें वो जो है उन चीज़ों को हट कर कुछ देख सके, कुछ और अलग चीज़ें देख सकें। Their fathers are equally tired tried. उनके जो फादर थे उन्होंने भी मतलब यही सब किया था। They can do nothing except carrying on their inherited business. Inherited means होता है विरासत में मिला, मतलब उन्हें उनके विरासत में मिला जो बिजनेस था उसके अलावा उनके पास करने के लिए कुछ और था ही नहीं। तो इसलिए वो एक जुट नहीं हो पा रहे थे, एक संघ नहीं बना पा रहे थे। Which two distinct world does the author notice among the bangle making industry? तो ऑथर ने किस तरह से दो अलग-अलग वर्ल्ड पाए उस मेक, बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में, जानते हैं। The families of bangle maker belong to one of these world. पहले वर्ल्ड की बात की जा रही है जिसमें कौन है, बैंगल मेकर की फैमिलीज है। These worker are caught in the web of poverty, और वो गरीबी के एक जाल में फंस गए हैं। They are also burden by the stigma of the caste. Stigma, stigma का प्रॉपर मीनिंग होता है कलंक। Of the caste in which they are born, मतलब एक कलंक की तरह था वो कि वो उस कास्ट में उनका जन्म हुआ। They know no other work, वो किसी और काम को जानते भी नहीं थे। द अदर वर्ल्ड, अब ये तो रहा एक संसार जो किसका था, बैंगल मेकर्स का, कि वो जो है पॉवर्टी के एक जाल में फंसे हुए थे और वो जो है इस, वो जो कास्ट थी वो उनके लिए एक कलंक बन गई थी और वो किसी दूसरे काम को भी नहीं जानते थे। The other world is vicious circle. Vicious circle means होता है एक बुरा चक्र।
Of the money lenders, the middle man, the policeman keeper etcetera etcetera politician, मतलब ये लोग जो है उनका हनन करते थे। कह सकते, अभी ऊपर मैंने आपको बताया कि मिडल मैन के चक्कर में वो फंस जाते थे और जिस तरह से वो कहते थे वो उसी तरह से कुछ मनी लैंडर्स के ट्रैप में फंस जाते थे कि भाई कुछ पैसा उधार लेते थे, पुलिस मैन, पॉलिटिशियन, मतलब ये सब मिलकर जो है उन पर पूरी तरह से अत्याचार करते थे। तो इस तरह से ये जो बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री है ये दो वर्ल्ड में डिवाइड हो गया था। एक में तो हमारे बैंगल मेकर्स थे और दूसरे में थे politician, money lenders, middle man, ये सब, ठीक है। तो इस तरह से ऑथर ने बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री को दो पार्ट में डिवाइड किया है। अब यहाँ पर पढ़ते हैं हम question number twenty four, how is Mukesh different from the other bangle makers of Firozabad. अब मुकेश जो है दूसरे बैंगल मेकर्स से अलग क्यों था? Mukesh is quite different from other bangle makers of Firozabad because he has the courage to take initiative and break from the traditional family occupation. अब मुकेश जो है थोड़ा सा अलग था उन सभी बैंगल मेकर से अलग था जो फिरोजाबाद के थे, क्योंकि उसके अंदर साहस था, वो तोड़ना चाहता था। ये जो फैमिली ऑक्यूपेशन है, ये जो बिजनेस चला आ रहा है, वो इसे तोड़ना चाहता था। He has strong will power also, और उसके अंदर एक इच्छा शक्ति भी थी। He insist of being his own master by becoming a motor mechanic. वो एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता था और खुद का मालिक बनना चाहता था, यानी कि वो उन सब के साथ काम नहीं करना चाहता था। तो यहीं तक हमारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आपकी वीडियो भी काफ़ी लेंथी हो गई है। आई होप सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें और अपने गोल पर ज़रूर ध्यान रखें। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय।